हैप्पी क्रिसमस। चलिए इस क्रिसमस पर कर देते हैं बच्चों को खुश चॉकलेट्स बनाकर, लेकिन हम रखेंगे बच्चों की सेहत का पूरा ध्यान।
Hello everyone, welcome to Shahi Swad. I hope मेरी यूनिक रेसिपीज आपको बहुत पसंद आ रही हैं। प्लीज़ इन्हें लाइक और शेयर कीजिए और मेरी channel को Subscribe कीजिए। Thank you.
ठंड में हम सभी अपने बच्चों को ड्राई फ्रूट्स खिलाना चाहते हैं बहुत सारे, ताकि उनकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी बनी रहे। लेकिन बच्चे जो हैं ड्राई फ्रूट खाने में बहुत ही आनाकानी करते हैं। लेकिन इस रेसिपी से आप उनकी इच्छा भी पूरी करेंगे और ड्राई फ्रूट भी खिला सकेंगे। और गुड़ तो इनकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है ठंड में, हम सभी को पता है। चलिए फिर आज ड्राई फ्रूट का हम दरदरा पाउडर बना लेते हैं और इसी से चॉकलेट्स तैयार करते हैं। देखिए मिक्सर को सिर्फ एक या दो बार चलाना है रुक रुक कर, और ये दरदरा पाउडर बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए इसमें जो काजू और बादाम के बीच बीच में छोटे छोटे पीसेज आ रहे हैं ना, इससे Chocolate में बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा। अब हमने रखी है गैस पर एक कढ़ाई बिल्कुल लो फ्लेम पर, और उसमें डाल रहे हैं एक चम्मच हम देसी घी। देसी घी के ऊपर हम डाल देंगे ये 100 ग्राम बारीक चूरा किया हुआ गुड़। 100 ग्राम ही हमने यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी लिए हैं। यहाँ पर दो बड़े चम्मच ले रहे हैं हम दूध के। बस इस गुड़ को पिघलाने के लिए हमें दो चम्मच दूध लेना है, ज़्यादा दूध नहीं डालना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए इस गुड़ की सिरप बनाएंगे। गुड़ हमें एकदम अच्छी क्वालिटी का लेना है क्योंकि हम बच्चों के लिए ये रेसिपी बना रहे हैं। अक्सर गुड़ में थोड़ी सी पथरी होती है, अगर आपको ऐसा लगे तो गुड़ जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो उसे आप बारीक चलनी से छान लीजिए। गुड़ को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। इस तरह से इसमें बबल्स आने लगे हैं, आप देख रहे होंगे। बस इसे लगातार हमें चलाते रहना है, नहीं तो गुड़ नीचे से चिपक जाता है। हाँ, ड्राई फ्रूट्स हम जो लेंगे ना वो ड्राई तासीर वाले ही लेंगे, जैसे कि अंजीर और किशमिश हम नहीं लेंगे, इसमें थोड़ा सा गीलापन होता है। चॉकलेट्स में हमेशा काजू, बादाम और अखरोट या फिर पिस्ते, ये चारों चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। देखिए अब गुड़ की चाशनी बनकर तैयार हो गई है। हमने एक बॉल में थोड़ा सा पानी लिया और उसके अंदर थोड़ा सा सिरप डाला है। देखिए एक जगह ये सिरप इकट्ठा हो गया है, पानी के अंदर मिक्स नहीं हो रहा है। बस इतना ही हमें इन्हें पकाना है। दो से तीन मिनट हमने सिर्फ गुड़ को पकाया है। अब हम डालेंगे गुड़ में ये पीसा हुआ ड्राई फ्रूट, लेकिन हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट इसमें से बचा देंगे। हम आखिरी में इसमें एक बढ़िया सा ट्विस्ट देंगे जिससे Chocolate बहुत अच्छे बनेंगे, इसलिए आप लास्ट तक हमारा वीडियो ज़रूर देखिए, तभी आपको ये सब ट्रिक्स पता चलेंगी और चॉकलेट्स एकदम स्वादिष्ट और परफेक्ट बनेंगे। बस इस गुड़ के अंदर हमने इस ड्राई फ्रूट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमने फ्लेम लो ही रखी है और ड्राई फ्रूट को भी हम थोड़ा गुड़ के अंदर पका लेंगे ताकि ड्राई फ्रूट में अंदर तक गुड़ का फ्लेवर आ जाए। और अब हम इसमें डाल रहे हैं एक Chocolate, कोई भी एक Chocolate जो कि स्वाद में बहुत अच्छा हो, बच्चों का फेवरेट हो, उसको इस तरह से पीसेस करके हम इसके अंदर डाल देंगे ताकि बच्चों को इस इन चॉकलेट्स का टेस्ट बिल्कुल Chocolate जैसा ही लगे और बच्चे इसे बहुत ही शौक़ से खाएं।
चलिए अब इसको हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और गुड़ ये मिक्सचर भी पक करके बिल्कुल तैयार हो गया है। देखिए साइड्स बिल्कुल छोड़ने लगा है और अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और ये पूरा मिक्सचर जो है हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। यहाँ पर हमें ये काम बड़ी सावधानी पूर्वक करना है क्योंकि ये मिक्सचर बहुत ही ज़्यादा गर्म है और गरम-गरम गुड़ हाथ पे बहुत ही जल्दी चिपकता है। लेकिन हाँ, इसे फटाफट भी करना है हमें ताकि कढ़ाई में ही गुड़ ठंडा ना होने लगे। प्लेट में इसे हमने गुड़ को इतना ठंडा कर लिया है कि इसे हम हाथ लगा सकें। और अब हाथ को हम थोड़ा घी से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद चम्मच की सहायता से थोड़ा-थोड़ा इसमें से मिक्सचर लेंगे और छोटी-छोटी इस तरह से हम गोलियां तैयार कर लेंगे। गुड़ की ये गोलियां यूँ भी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं, लेकिन हाँ क्रिसमस का मौका है तो हम इसको एक रिच Chocolate वाला फ्लेवर देंगे। हमने यहाँ पे लिया है Liquid Chocolate. इसे आप जो डार्क Chocolate के बार्स आते हैं उसे डबल बॉयलर सिस्टम से मेल्ट करके और आप इसे बना सकते हैं, जिसकी रेसिपी हमने पहले एक वीडियो में बताई है आपको, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। इस तरह से फोर्क की मदद से एक एक बॉल को हमने Chocolate में डिप करके निकाला है। देखिए सभी बॉल्स तैयार हो गई हैं। फोर्क से हमने इसलिए निकाला ताकि जो एक्स्ट्रा Chocolate है वो पूरा निकल जाए और सभी बॉल्स इस तरह से तैयार हो गई हैं। यहाँ पर ये Chocolate बिल्कुल तैयार है हमारा, लेकिन हम इसमें एक और बढ़िया ज़बरदस्त ट्विस्ट देने के लिए इस पर ड्राई फ्रूट का जो मिक्सचर है उसको हम लपेट लेंगे ताकि इसमें एक क्रंची सा टेस्ट आए और Chocolate बच्चे बहुत ही शौक़ से खाएंगे ये। और ये Chocolates बन करके बिल्कुल तैयार हैं। चलिए फिर इस क्रिसमस पे ये Chocolates बना करके बच्चों को कर दीजिए खुश। देखिए ऊपर से कितने ज़्यादा ये क्रंची क्रंची हैं दिखने में, उतने ही खाने में भी बहुत ज़्यादा क्रंची टेस्ट है इनका। बड़े भी इनको बहुत पसंद करेंगे। और Chocolates का चलन जो है क्रिसमस पर, ये खा कर के आपको कभी नहीं लगेगा कि हम बच्चों को Chocolates क्यों दे रहे हैं, क्योंकि इतने ढेर सारे ड्राई फ्रूट्स ये इस Chocolate के साथ खा रहे हैं। इसे और ज़्यादा रिच Chocolate वाला बनाना है आपको तो एक बार फिर Chocolate सिरप के अंदर इनको डिप कीजिए। अंदर से जो थोड़ा-थोड़ा ड्राई फ्रूट दिखेगा वो देखने में भी बढ़िया लगेगा और Chocolate के कारण Chocolates और ज़्यादा टेस्टी हो जाएंगे। इस Chocolate सिरप का आप ऐसे भी बना सकते हैं कि बाज़ार से जो Chocolate नॉर्मल मिलते हैं उन्हें डबल बॉयलर की मदद से आप मेल्ट कर लीजिए और ऊपर से इन Chocolates के ये कवर कर दीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करके जल्दी से हमारी channel को Subscribe कीजिए। चलिए फिर जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।